अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik and I am here to teach you physics class 10th। आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 16 का टॉपिक Thermionic Emission। तो आइए चलते हैं बोर्ड की तरफ। Chapter number 16 basic electronics and the topic 16.1 Thermionic Emission। So electronics क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको डिस्कस करते हैं। Electronics is the branch of physics which deals with the control of motion of electrons using different devices. तो इलेक्ट्रॉनिक्स जो है ये भी Physics की एक ब्रांच है जिसमें आप डिफरेंट डिवाइसेस को इस्तेमाल करके electrons के मोशन को कंट्रोल कर सकते हैं। तो किस तरह से? इलेक्ट्रॉनिक बेसिकली टेलीकम्युनिकेशन और IT की फील्ड में बहुत एडवांस हो चुकी है, इतनी एडवांस कि वो electrons के मोशंस को भी कंट्रोल कर सकती है। और अगर हम डिस्कस करें तो बेसिकली 1850s में Physics जो थे सारे, उन्होंने ये एग्जामिन करना शुरू कर दिया कि बेसिकली जो करंट है ये क्या है। सो, उन्होंने डिस्कवर किया these are actually the cathode rays. Okay, उन्होंने एक वैक्यूम के अंदर दो इलेक्ट्रोड्स को प्लेस किया और उन दो इलेक्ट्रोड्स में जब एक स्पार्क पैदा हुआ, वहां से जब करंट पास हुआ तो उन्होंने कहा कि ये जो रेजेस पास हो रही हैं these rays are called cathode rays. और उसके बाद फिर 1897 में जे जे थॉमसन, एक साइंटिस्ट का नेम है जे जे थॉमसन, इसने Cathode Rays को पास करवाया इलेक्ट्रिक फील्ड से और मैग्नेटिक फील्ड से भी। और इसने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए, उसके बाद इसने ये कंक्लूड कर लिया कि ये जो Cathode Rays हैं इस पे कोई ना कोई नेगेटिव चार्ज मौजूद है। और इसने कहा कि ये नेगेटिव चार्ज मौजूद है, that's why उसने इन Cathode Rays को नाम दे दिया कि these are actually electrons. Clear? So ये बोर्ड में एमसीक्यू आ सकता है, ये आपको याद होना चाहिए ये name, that is J J Thomson. इसने Cathode Rays को फर्दर डिस्कवर किया कि उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट होता है और उस नेगेटिव चार्ज को हम कहते हैं electrons. ओके, सो 1897 में जे जे थॉमसन ने ये डिस्कवर किया था। ये नाम आपको याद होना चाहिए, ये आपसे एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है। Clear? Now what is Thermionic Emission? जैसे कि आपको नाम से पता चल रहा है, therm mean heat and emission mean बाहर निकलना। एंड एज you know कि मेटल्स जो हैं उनमें Free electrons मौजूद होते हैं, लेकिन अगर हम एक रूम टेम्परेचर की बात करें तो रूम टेम्परेचर में वो जो electrons हैं, Free electrons जो हैं मेटल में, वो उसमें मौजूद होते हैं, वो बाहर नहीं निकल रहे होते।
लेकिन जैसे ही हम एक हाई टेम्परेचर पर लेकर आते हैं उस मेटल को, तो उस हाई टेम्परेचर में वो जो electrons हैं, Free electrons, वो एक सफिशिएंट एनर्जी गेन कर लेते हैं और उसके गेन करने से होता क्या है कि वो electrons भी एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर देते हैं। सो, जैसे ही वो electrons बाहर निकलते हैं, this is basically called thermionic emission, कि आप उस मेटल को हीट कर रहे हैं, एक हाई टेम्परेचर पर लेकर आ रहे हैं। जैसे ही हम उसको हाई टेम्परेचर पर लेकर आएंगे, वो Free electrons वहां से बाहर निकल जाएंगे, that mean emit हो जाएंगे। So this is called thermionic emission. Okay, so write the definition. The emission of electron at high temperature is called thermionic emission. Clear? The emission of electrons at high temperature, तो electrons का बाहर निकलना किसी भी हाई टेम्परेचर पर, that is called thermionic emission. So thermionic emission usually be produced by fine tungsten filament. So अगर आप एक fine tungsten filament को हीट करें, मींस उसमें से अगर आप एक करंट पास करते हैं, that mean वो टंगस्टन जो है वो एज अ हीट अप होना स्टार्ट हो जाता है। जैसे ही वो हीट अप होगा तो वहां से electrons बाहर निकलना शुरू हो जाएंगे। Now the thing is कि आप उसको कितना करंट पास करें कि वो electrons एमिट कर देगा। सो नॉर्मली अगर हम उसको 6 वोल्ट या फिर 0.3 एम्पेयर का करंट उसमें से पास करवाएं तो उसमें से electrons बाहर को एमिट होना शुरू हो जाएंगे। क्लियर? सो नॉर्मली अगर आप उसमें 0.6 वोल्ट या फिर 0.3 एम्पेयर का करंट पास करवाएं एक फाइन टंगस्टन फिलामेंट में से, तो उसमें से electrons बाहर निकलना शुरू हो जाते हैं। तो इस तरह से इस प्रोसेस को हम कहते हैं thermionic emission. Clear? Now investigating the properties of electrons. तो आपने electrons की प्रॉपर्टीज को इन्वेस्टिगेट करना है कि electrons की प्रॉपर्टीज जो हैं वो क्या हैं। सो, एक एक्सपेरिमेंट किया गया जिसमें आप यहां पर देख सकते हैं कि एक फिलामेंट है, इलेक्ट्रिसिटी इसमें यहां से पास की जा रही है और बैटरी जो यहां पर 6 वोल्ट प्रोवाइड कर रही है इसे, और जैसे ही ये 6 वोल्ट इस फिलामेंट में से पास करेंगे तो ये फिलामेंट हीट अप होना शुरू हो जाएगा और इसमें से electrons बाहर को एमिट होना शुरू हो जाएंगे। क्लियर? सो अब ये जो electrons जो एमिट हो रहे हैं, ये electrons आप देख सकते हैं कि आगे ही एक हाई पोटेंशियल जो है वो अप्लाई किया गया है एक सिलेंड्रिकल एनोड्स पर।
और इन सिलेंड्रिकल एनोड्स पर बेसिकली पॉजिटिव पोटेंशियल जो है ये बिल्डअप हो चुका है, और एज you know कि पॉजिटिव जो है वो नेगेटिव को अट्रैक्ट करता है, तो ये पॉजिटिव पोटेंशियल इन नेगेटिव electrons जो है हमारे सारे इनको अट्रैक्ट करेंगे और ये एक बीम की फॉर्म में उस होल से बाहर जाते जाएंगे। क्लियर? सो इस एक्सपेरिमेंट से ये कंक्लूड हो गया कि electrons जो हैं बेसिकली किस तरह से एमिट हो रहे हैं और फिर फर्दर वो बीम की फॉर्म में किस तरह से मूव कर रहे हैं। अब बेसिकली इस सब चीज को ऑब्जर्व करने के लिए इसको एक एवैक्यूएटेड ग्लास ट्यूब में रखा गया जहां पर इन electrons बीम को पास करवाया गया, तो इसके मोशन को ऑब्जर्व किया गया वहां पर, क्योंकि वैक्यूम में इलेक्ट्रॉन बीम जो है वो शो होती हैं, that's why वहां पर इसके मोशन को इस तरह से ऑब्जर्व किया गया। सो, अब इसकी फर्दर प्रॉपर्टीज को उन्होंने इन्वेस्टिगेट करने के लिए इन इलेक्ट्रॉन बीम को पास करवाया एक इलेक्ट्रिक फील्ड से और एक मैग्नेटिक फील्ड से। सो, जब उन्होंने एक इलेक्ट्रिक फील्ड से पास करवाया, अब आप यहां देख सकते हैं कि यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड बिल्डअप करने के लिए यहां पर दो प्लेट्स आप देख सकते हैं जिसके ऊपर एक के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है और एक के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, और इसके सराउंडिंग में एक इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो बिल्डअप हो चुका है। सो, हम इसमें से एक इलेक्ट्रॉन बीम पास करवाते हैं। हम जैसे ही इसमें से इलेक्ट्रॉन बीम पास करवाएंगे तो आप देख सकते हैं कि ये इलेक्ट्रॉन बीम जो है ये पॉजिटिव प्लेट की तरफ डिफ्लेक्ट हो रही है। ओके, सो this shows कि इस इलेक्ट्रॉन बीम के ऊपर कौन सा चार्ज होगा, नेगेटिव चार्ज होगा। एंड एज we studied कि पॉजिटिव जो है वो नेगेटिव को अट्रैक्ट करता है और नेगेटिव नेगेटिव को रेपल करता है। सो that's mean कि ये अगर पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है तो इसके ऊपर कौन सा चार्ज होगा, नेगेटिव चार्ज होगा। सो बेसिकली यहां पर वो जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप हो रही है that is actually the F is equals to Q E. Q is the charge and E is the electric field. So this shows इसके ऊपर कितनी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप होगी। और सिमिलरली अगर हम बात करें कि ये electrons बीम कितनी डिफ्लेक्ट होंगी अपनी डायरेक्शन से, सो इलेक्ट्रॉन बीम्स की जो डिफ्लेक्शन है ये बेसिकली डिपेंड करती है उस इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ के ऊपर कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड वहां पर ज्यादा होगा तो इलेक्ट्रॉन बीम की डिफ्लेक्शन भी ज्यादा हो जाएगी, और अगर इलेक्ट्रिक फील्ड वहां पर कम होगा तो इलेक्ट्रॉन बीम की डिफ्लेक्शन भी कम हो जाएगी। क्लियर? सो अब हम इसकी एक और प्रॉपर्टी स्टडी करते हैं by magnetic field. Now deflection of electrons by magnetic field. Now apply magnetic field at right angle to the beam of electrons by using horseshoe magnet. Electron beam is deflected from its original direction.
सो, अब इलेक्ट्रॉन बीम को पास करवाया जा रहा है और बिल्कुल इसके परपेंडिकुलर एंगल पर एक हॉर्सशू मैग्नेट प्लेस कर दिया गया है और जिसका एक स्पेसिफिक मैग्नेटिक फील्ड होगा। सो, जैसे ही उन्होंने एक मैग्नेट जो है यहां पर प्लेस किया हॉर्सशू मैग्नेट, तो उन इलेक्ट्रॉन बीम्स का फ्लोरेसेंट स्क्रीन के ऊपर पहले जहां पर स्पॉट बन रहा था अब उसका स्पॉट थोड़ा चेंज हो चुका है, वो डिफ्लेक्ट हो चुका है। क्यों? Just because of this magnetic field. अब उन्होंने इस हॉर्सशू को चेंज कर दिया, मींस अगर पहले नॉर्थ पोल राइट साइड पर था और साउथ पोल लेफ्ट पर था, अब उन्होंने इसको चेंज कर दिया, रिवर्स कर दिया। जैसे ही रिवर्स किया तो आप देख रहे होंगे कि फ्लोरेसेंट स्क्रीन पर जो स्पॉट बन रहा था वो भी डिफ्लेक्ट हो चुका है। दैट्स मीन कि इलेक्ट्रॉन बीम जो है वो डिफ्लेक्ट हो रही है by magnetic field. So this experiment shows कि इलेक्ट्रॉन बीम जो है बेसिकली उसके ऊपर एक नेगेटिव चार्ज मौजूद है और उसे हम क्या कहते हैं? Electrons कहते हैं। क्लियर? सो इन एक्सपेरिमेंट से आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि electrons किस तरह से एमिट हो रहे हैं और किस तरह से वो एक बीम की फॉर्म में मूव करते हैं, और इनकी फर्दर प्रॉपर्टीज भी आपको समझ आ गई होंगी। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज।